ये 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 हमारी जिन्दगी तेजी तेजी और तेजी से वरी हम्में जोश है हम्मद घोश है कुछ भी कर जाने का हम्में रोश है जा गए हम भूम रहे हम हमसे जीतन है गया वोओ ना है सदम ये है ये हमारी जिन्दगी तेजी तेजी और तेजी से वरी हम्में जोश है हम्मद घोश है कुछ भी कर जाने का हम्में रोश है जा गए हम भूम रहे हम हमसे जीतन है गया वोओ ना है सदम ये है हमारी जिन्दगी तेजी तेजी और तेजी से वरी हम्में जोश है हम्मद घोश है कुछ भी कर जाने का हम्में रोश है जा गए हम भूम रहे हम हमसे जीतन है कर वोओ ना है सदम तांजिंग यूनफेंग और यान हुई से माफी मांग लेता है वो फ्रेंड्स बन जाता है और फेडरेशन कप का कौलिफाइंग राउंड भी आ जाता है सभी यंग बुलेट रेसर कॉम्पेटिशन में अपना स्किल दिखाने और बहुत नर्वस फील करता है जी हाँ, फेडरेसे यंग लेट रेसर के दिखाने के लेशन तांजिंग रुदिखान हमाथी यंग यून फेंग को बार फिल दिलेट रेसर्स चैंपिँंशिपशिप्डिन से प्लेट क्लेंग रेंग करने के लेए तांज राईशवद आद नवी अपten तीचर मुझे फिर से डॉटेंगी, मेरा बैक कहा है? मुझे बागना चाहिए वाइट, वाइट बेटा, अज संडे, शाहिद तुम भूल रहे हो हाँ, अब सही कह रहे हो आज संडे है, मैं भूली गया था इस बात को बेटा, क्या तुमने फिर से आज वर्ल्ड चैंपिंशिप जीतने का ड्रीम देखा? हाँ, मैंने देखा कि मैं सिक्स टाइम पोडियम पर खड़ा था बहुत से लोग मुझे इड्मायर कर रहे थे और कुछ लोग मुझसे जल भी रहे थे तो ये बात है, मुझे लगता है कि बेटा, तुम्हारा सपना जरूर एक दिन पूरा होगा और वर्ल्ड चैंपिंशिप तुम ही जीतोगे आज की कॉंपिटिशन में अपना बेस देना, बस अब बस मेरी गुड न्यूस की वेट कीजिए ये डाड अभी टाइम क्या हुआ है वैसे, अभी एट थर्टी हुआ मुझे तैयार होकर जाना चाहिए, आदे घंटे में कॉंपिटिशन शुरू हो जाएगा जा बेटा, बेस्ट अफ लॉक ये गलत है, अभी कॉंपिटिशन शुरू होने वाला है और यूनफिंग आया तक नहीं वो सोता रह गया होगा, वो भी न सब लोग आ गए क्या, हाँ यूनफिंग, हम तुमारा इंतजार कर रहे है, कॉंपिटिशन शुरू होने वाला है, तुम इतने देर क्यों आये, क्या तुम अभी तक सो रहे थे मुझे माफ करना, तुम लोग की प्रपरेशन कैसी है, हाँ हम सब तयार है, आज की कॉंपिटिशन के लिए मैंने सारे स्पेर्स पाट बदल दिये हैं मैं भी प्रपेर होकर आया हूँ, बस देखते जाना, आज मैं अपना सीक्रेट पेपन यूज करूंगा ओ नहीं, सब लोग तयारी के साथ आए है, मैं तो सोता ही रह गया, मैंने तो कुछ भी प्रपेर नहीं किया है, अब मैं किया पर हूँ तुम बताओ यूनिफेयंक, तुम्हारी प्रिबरेशन कैसी है Promot Now, मैं पूरी तरह से तयार हूँ मेरी आज की और स्ट्राटेजी है, चेंज इस को डेडिकेशन के साथ फेस करना ज्ब टाइक लोटन दोले लोटे रही एhoid हो ईबगवान हम तो क्लासमेटस हैं मुझे नहीं पता था वो भी बुलेट त्रेसर चलाइदे 171 अब जिडयर कराने के लिए आज हमारे कॉंटेस्टेंट्स कैसे परफॉर्म करेंगे, आए एक नजर डालते हैं पेरिंग बोर्ड पर ये बगवान यान हुई क्यों, वो तो प्रिपेर करके आया है, मैंने तो कोई प्रिपरेशन नहीं की क्यों फिंग, क्या तुमने देखा, आज मैं तुम्हारे साथ कॉंपिट करूँगा, ये एक्सिलेंट है, आज हम दोनों पहली बार ट्रोनामेंट में एक दूसरे के अगेंस्ट कॉंपिट करेंगे, उससे इंतजार नहीं हो रहा है, ध्यान रखना, मैं अपने पंचेस अंद को अंदरेस्टिमेट मत करो, देल ओ प्याराफ कॉंटेस्टेंट्स अपनी पॉसीशन देलो, जाइंज यांग अगेंस्ट जैलू, अब देखो दोस्तों मैं गॉंपिटिशन कैसे जीतता हूं, जैलू, जैलू, जैलू जैलू जैलू, जैलू देखना हो, जैलू जैलू, मैं जीत कही रहूंगा यह क्या? क्या र्यांक? मैंने सुना है कि तुम बहुत अच्छे पुले ट्रेसर रॉनर हो तुम्हार साथ कॉंपुटिशन करना मेरा ओनर होगा तुम बहुत अच्छी हो सचुट मेरे साथ एजी रहना क्या यही रहना आक्षण शुरू किया जाए हाया जान है अहाँ प्राजन हाँ टाइंग जियांग ये क्या कर रहा है विंग राइडर ने अभी तक अटैक लाउंच नहीं किया उसकी स्कीम से उसके ओपनेंट का दिमाग खराब हो रहा है लेकिन टाइम भी खत्म हो रहा है विंग राइडर तुम किसका इंतिसार कर रहे हो ये मुझे पादू कर रहा है वेल दन टाइंजियांग तो क्या कर रहा है, टाइम तो खतम हो रहा है मैं इसे सिर्फ एक मूव से ही जीतूँगा अब टाइम आगया है विंग राइडर विंग राइडर ने अटाइक कर दिया है विंग राइडर नाइसा लग रहा है कि बो वाली क्यूट बुलेट रेसर इसे डॉज नहीं कर पाएगी कितनी नीट मूव है, इन्क्रेडिबल टाइंजियांग, नाइस मूव टाइंजियांग, मेर ये पहला टूर्नामेंट है मुझे इतनी पुई तरह से मत हराओ, प्लीज टाइंजियांग विंग राइडर राइडर रास्ट मिनिट पर रुग गया एक जेंटलमन का बियेवियर दिखाना कहीं, टाइंजियांग को पॉमपटिशन में महंगाना पड़े चलिए स्पीड रेसिंग कॉमपटिशन के ओर बढ़ते हैं हे तुम क्या कर रहे हो, हे स्पीड रेसिंग कॉमपटिशन जल्दी शुरू होने वाला है, कंटेस्टेंस अपनी पोजीशन ले लो कम ओ पैंजिंग, कम ओन, कम ओन यह मेरी कल कर रात की रिसेर्च का रिजल्ट है, मैं इस कॉमपटिशन में जीतके ही रहूंगा है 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 इत बार मैं इस शुगर कोटट कैनन बॉल के सामने नहीं जुपने वाला विंग राइडर एकदम बदल गया है, उसकी स्पीड शॉकिंग है ऐसा लग रहा है, इस बार क्या इंजिंग कॉमपटिशन को सीरियसली ले रहा है वो इस बार जीत के ही मानेगा यह क्या हो रहा है, विंग राइडर ने एकदम से इतनी हाई स्पीड क्यों कर दिया है यह उसका सिक्रेट वेपन हो सकता है, जिसकी वो बात कर रहा था है यह अगर मेरा गेस सही है तो तैंजिंग का सिक्रेट वेपन है ऋलवर प्लेट़ लोय रिजिस्टंस कंडट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्रीब इस बहुत कम और सकती है और रेज़र के परफॉमंस बहुत ही बड़ा सकती है विंग राइडर को जल्दी से स्पीड पकड़ रहा है, जरूर टैंज यांग अपना सीक्रेट वेबन यूज कर रहा होगा अब समझ में आया कि वो इतना कॉन्विडेंट क्यों था शुरू से ही अब मुझी अपना अल्टिमेट वेबन यूज करना पड़ेगा अब मुझी अपना सीक्रेट वेबन यूज को इद्रा से हार जाओंगी तुम्हां ट्रोल हो, तुम्हें क्वीक लड़की का रहे हो तैंजी कॉंपेटिशन पर फोकस करो, डिस्ट्रेक मत हो वाव, कॉंपेटिशन खत्म हो चुका है और तैंजी अग और उसकी विंग राइडर लास्ट में क्लोस पॉल के कारण जीच चुके है कॉंग्राचुलेशन्स आम रियली चॉरी पर मुझे पता है फिर कभी तुम मुझे पचाड दोगी हो आपर मुझे तुर्नामेंट के अपने फिर्स्ट ताइम की याद आ रही है मैं तुम्हारी ही तरह था, पर उस तिन जब तुम पहली बार मेरे घर पर आए, तो तुमने स्टॉम अर्चर को चूस किया मुझे पूरा यकिन है कि तुम मेरे से भी आगे जाओगे क्या तुम्हें किसी बात की चिंदा है? कुछ बात हो तो मुझे बताओ, मैं सौल करता हूँ मैं समझ गया कि मुझे क्या करना चाहिए भल ही यान हो ही मेरा ओपनेंट है, लेकिन मुझे उसके साथ खेलना ही होगा और उसे हराना ही होगा बच्चे, हरना या जीतना इतना इपॉंटर नहीं है, अपने दिल की सुनो, यह सिर्फ हार या जीत का बात नहीं है, जाओ ओ, यह सिर्फ एक कॉम्पटिशन है, जस्ट्टू यूवर बेस्ट हाँ, मुझे पता है, मुझे क्या करना है योग फैंक, जल्दी कॉम्पटिशन शुरू होने वाला है, तुम अभी तिक वहाँ क्यो खाड़े हो तुम्हें जा कर अपनी मुली चेक करनी चाहिए जा कर अपनी मुली हिसे चक करनी चाहिए मैंने सुना क्या कह रहे हो यानोई मैं आ रहा हूँ सुरी आप सभी को इंदिजार करवाने के लिए कॉंपेटिशन की सेगंड डिवीजन शुरू होने वाली है यह फेंग अगेंस्ट यान हुई हम बैटल राउंड शुरू करते हैं यह एक स्पेशली प्रपेर्ड बैटल होगी यह एक सीरियस आपस्टेकल रहेगा कॉंटेस्टेंट्स के लिए और यह इस टॉर्नाडो बैटल ग्राउंड देखते है यह इंट्रेस्टिंग है यूनफेंग मैं तुमारे लिए इजी नहीं होने वाला मैं अपनी पूरी जान लगा दूँगा और मैं ही जीतूँगा हर हाल में गुट एटलिस्ट तुम मेरा हंड्रेट परसेंट देखोगे अपनी बख्वास बंद करो हारने के बादे रोना मत अक्शन शुरू किया जाए गो फ्लेमिंग रेस है हाई स्टॉर मार्चर जाओ या नुई अटाक करने में लीड कर रहा है याद रहे गिये स्पेशल बैटल ग्राउंड असानी से बार नहीं होने वाला मैं अपने आपको नहीं रोपने वाला देखो मुझे स्टॉर मार्चर अटाक यह सही में बढ़िया है अब मुझे देखो क्या यह किस तरगी टैक्टिक है हाँ यह तुमारे लिए एक आई ओपनर है जैसी एक्सपेक्टेशन थी वैसा ही हुआ फ्लेमिंग रेसर ने बैटल बोर्ट पर हाई स्पीड में रोटेट किया अब यह ग्राजुली स्टॉर मार्चर के पास जा रही है यह भगवान मैं उसके पास नहीं जा पार रहा हूँ ए एक आईडिया है इस मूव के बारे में क्या कहना चाहोगे हाँ यह बहुत एक्साइटिंग है यह अन फिंग ने बड़ी ही कुशलता से अरीना का फाइदा उठाते हुए एक नाचुरल बैरियर क्रियेट किया है अब यह अन हुई कैसे स्ट्राइक बैक करेगा चल यह देखते हैं तुम बहुत अच्छा प्रोपरिस्टी खर गए हो एक अच्छा रणर को अपने सराउंडिंग इंवार्मेंट को यूज़ करने की इताकत भी चाहिए क्या अनुई तुम इसे कैसे काउंटर करोगे यह टेरिफिक स्किल है तुम्हें मुझे नीचे नहीं किरने तुम मेरे साथ ट्रिक मत खेलो अभी दिखाता हूँ तुम्हें देखो अल्टिमेट टैक्टिक फ्लेमिंग रेसर पियर लांच कर दिया है शायद स्टॉर्मार्चर इसे सर्वाइव नहीं कर पाएगा यह कैसे हो सकता है यानफेंग ने स्टॉर्मार्चर को स्टॉंग टॉर्मार्चर को जाने दिया उसकी बिलेट रेचर का बैलेंस बिगड़ गया है वो क्या करने की कोशिश कर रहा है यून फिंग ही ऐसा कुछ कर सकता है वो बहुत इंप्रेसिव है बहुत अच्छे ये काम कर रहा है ये कैसे हो सकता है उसने मेरे फ्लेमिंग स्पियर कैसे पकड़ लिया ये बहुत ज्यादा एक्साइटिंग है तो अर्नाडो की पावर से यन वेंग ने सकसफुली यान हुई की फ्लेमिंग स्पियर को पकड़ लिया ये तो एकदम ही अलग हो गया अब स्पीड रेसिंग कॉंपटीशन में पता चलेगा कि विनर कौन है चलिए आगे देखते हैं क अगर ये एक टॉर्नाडो बैटल बोर्ड ना होता तो मैं तुम्हारी फ्लेमिंग स्पियर से हार चुका होता तुम हमबल बन गए हो अंकल मा ने मुझे बताया था कि एक अच्छे बुलेट रेसर होने के नाते तुम्हें सराउंडिंग इन्वार्मेंट का यूज करते आन रोडिंग पनो गये वेलकम बैक सज्जन और सज्जनीयों अब आगे है स्पीड रेसिंग इस मोमेंट पर स्टॉर्म आर्शर और फ्लेमिंग रेसर शाटिंग लाइम पर वेट कर रहे हैं वहाँ पर स्टॉर्मार्शर जाओ इस बार मैंने आने वाड़ा स्लेमिंग रेसर जाओ एटेक करो रेस शुरू हो चुकी है दोनों बुलेट रेसर ने एक दम फ्लेक्स बोस से निकले स्टाई यार उसकी तरह स्टार्ट हुआ समल के मैं गिव अप नहीं करूंगा यह बहुत एक्साइटिंग है दोनों बुलेट रेसर एक दूसरे को पचाडने में लगे हुए है दोनों ही बराबर की टक करके है यन फैंग की स्टॉर्मार्शर थोड़ी सी आगे है लेकिन यान हुई इतनी जल्दी हार नहीं मानने वाला मुझे पूरा यकीन है वो भी सही मौके की तलाश में है यह फ्लेमिंग रेसर ट्रैक से बाहर हो गई है क्या यह कोई ट्रिक है चल यह देखते हैं क्या होता है मैं इतनी जल्दी से हार नहीं मानने वाला क्या युन फैंग हार जाएगा आज एक्सपेक्टेड कर्व की मदद से यान ही ने फ्लेमिंग रेसर को फ्लाई करके स्टॉर्म आर्शर को ओवर्टेक कर लिया है वो दोनों फिनिशिंग नाइन को अप्रोच कर रहे हैं यह क्या हो गया अचानक तुम्हारे जैसा केरलेस इंसान मैंने आज तक नहीं दिखा तुमने मेरे अंकल की स्टॉर्म आर्चर को यूज किया है तुम उसके लिए डिजर्व नहीं करते तुम बुलेट रेसर मत बनो तुम उसके काबिल नहीं हो यह बगवान मैं फिर से नहीं हार ना चाता स्टॉर्म आर्चर कमान अची क्या हो रहा है स्टॉर्म आर्चर में एकदम से इतनी एनेरजी कहां से आ गई क्या जो मैंने अभी तहा इसे समझा गिया यह तो बढ़िया है यह क्या है मैं हार नहीं मानूंगा वो दोनों फिनिशिंग लाइन को अप्रोच कर रहे हैं स्टॉर्म आर्चर और फ्लेविंग रेसर एकदम साथ में है यूफैंग और यान हुई में से कौन विनर होगा आए देखते हैं यूफैंग पहले कॉम्पिटिशन में बहुत बढ़िया एबिलिटीज दिखाता है उसके और यान हुई के बीच में टाय हो जाता है मिस्टर जिन बहुत अच्छे से जान जाते हैं कि अगर ही यंग टैलेंट ऐसे ही आगे फाइनल्स की तरह बढ़ते रहे तो वो डेमान गॉड रेसिंग टीम को हरा देगा इसलिए वो और्गिनाइजिंग कमिटी में दबाव डालता है कि डेमान गॉड रेसिंग का टीये यूफैंग के साथ कॉम्पिट करें सब लोग लास मॉमेंट में सब्सक्राइजिंग में हुए चिंजेस की कारण गुस्सा हो जाते हैं देखते हैं वो इससे कैसे डील करेंगी हम तो बस खेले ये खेल है इसका दूजा ना कोई मेल जिसमें दबना वो होता है ते हो खत्रू से भरी है हमारी जिंदगी खेलो तो चानो ये खेले ये मुश्किल मानकर चलो दमना ही हमसा कही मुश्किले आती गे पर ना रुकते कही आसान बना तेरा है कुछ कर दिखाना है हम तो बस खेले ये खेल है इसका दूजा ना कोई मेल जिसमें तमना वो होता है ते है खत्रू से भरी है हमारी जिंदगी खेलो तो चानो ये खेले है मुश्किल मानकर चलो दमना ही हमसा कही मुश्किले आती है पर ना रुकते कही आसान बना तेरा है कुछ कर दिखाना है मानकर दूप शपने तो चानो दो दुफ्ट से खेलो शेषा वोश्किले खेलोन ये जो वोपना ये द। हुआः तो